हेलो दोस्तो हिंदी एंडरोइड टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कैलकुलेटर की एक गुप्त ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो आपको नहीं पता है दोस्तो इस कैलकुलेटर में छुपे हैं आपके राज दोर आपको पता नही नहीं किसी को पता है दोस्तो इस calculator की अगर trick को आप सीखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को देखते रहना है यहाँ पर दोस्तो मैं आपको छोटा साई demo दिखा देता हूँ यहाँ पर मैंने calculator को open कर लिया है दोस्तो open करने के बाद यहाँ पर मैं type कर लेता हूँ 10 plus 10 plus ठीक है तो यह हो गया 20 ठीक है आप दोस्तो मैं इसे clear कर देता हूँ यहाँ पर मैं type करता हूँ 1,2,3,4 तो दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या open हो गया है तो दोस्तो अगर आप भी calculator की दोस्तो आप अपने mobile के calculator में अपनी personal photos, videos को और किसी भी file को hide कर सकते हैं और किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने calculator में अपने photos और videos को hide करके रखा है जब भी कोई calculator को open करेगा तो वो यही सोचेगा यह तो calculator है और दोस्तो आपको इस calculator को download करना होगा तो मैं आपको बता दूँगा end में वीडियो के कहां से इसे download करना है पहले मैं आपको इसका use बता देता हूँ किस तरह से इसके अंदर हमें settings करनी है दोस्तो आप calculator को open कर लीजे open करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आपको इसके इंटरफेस मिलेगा आपको इसके skip करना है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर क्या करना है से use now पर click करना है अब दोस्तों यहाँ पर आपको password set करना है अपना charge widget का तो मैं यहाँ पर मैं password set कर लेता हूँ 1 2 3 4 फिर हमें यहाँ पर इसे confirm पर click करना है फिर से एक बार हमें यहाँ पर password डालना है और दोस्तों फिर लिए मिलेगा अब दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपनी personal photos को hide करना है तो simple से आपको इस main album में click करना है अब दोस्तों यहाँ पर आपको प्लस की निशान पर click करना है अब दोस्तों यहाँ पर आपको तीन option मिलेंगे Google Drive सवाइब से फोटों यहाँ पर hide कर सकते हैं और यहाँ पर आपको mobile की सबी photos आपके सामने आ जाएगी जो भी आपके gallery में photos दोस्तों सब आपको सामने देखने के लिए मिल जाएगी अब दोस्तों यहां से आप किसी भी photo को select करके इसे import पर click कर सकते हैं जैसी click करेंगे दोस्तों तो यहां पर यह photos हाइट हो जाएगी जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर आप दोस्तों यहां पर यह बोल रहा है कि आपको email address देना है यहां पर चाके आपके पासवर्ड भूल जाते हैं यहां पर दोस्तों तो आप इस email के जरीए recover कर सकते हैं अपने personal photos और विडियो को तो जोस्तों उसके लिए आपको यहां पर एक email address दाल लाया अपना तो यहां पर मैं अपना दूसरा वाल ऐमेलłosट दाल देता हूँ यह cut करके यहां पर जोस्तों मैंने आप़ एट कर देना है तो थोड़ा दोश्तों यहां पर हम वेट कर लेते हैं फिर से हमें next पर click करते हैं और हम यहां पर confirm पर click कर देते हैं अब दोस्तों यहां पर बोल रहा है कि हमें को यहां पर email address देना है ताकि हम पसवर्ड भूल दा बाद थोरे यहां पर इस पको करने के पर करने बाद को प्रीस बाएन आपको आपको उसे अमसने पर उसके को फोड़ा को हच करते हैं घैसा कि आप कर सकते हैं ers और दोस्तों इसके बाद जो बहुती आसानी से आप अमने मwartने के परस्नल फोटो और वीडियो को हाइट कर सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा अब दोस्तों यहा पर मैं से बैक कर देता हूं ठीक है अब दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं ओने मोबाइल में यह कैलकुलेटर नजर आ रहा है दोस्तों कोई भी इसे उपन करेगा तो दोस्तों यह सोचेगा कि कैलकुलेटर है और इसको पता नहीं चलेगा कि इसके अंदर आपके क्या राज छुपा के रखें आपने ठीक है यहां पर मैं अगर आपको 50 50 प्लस 50 प्लस तो देख सकते हैं 100 अब ठीक है अब इसे उपन करता हूं 1234 ठीक है दोस्तों यहां पर मान लीजिए आपको यहां पर अब यहां से डिलीट कर देख सकते हैं अब मैं आपको अपने मोबैल की गेलरी में भी दिखा देता हूं यहां पर दोस्तों फोटो में यहां पर वापस आ चुकी है आप देख सकते हैं इस तरह से दोस्तों आप बहुती आसानी से अपने मोबैल के कैलकुलेटर में फोटो के description में भी मिल लिएगी 1 million लोगों ने से download किया है 4.5 कि इसको rating मिली है तो कि बहुत जादा है दोस्तो तो उमिद करता हूँ यह application आपको पसंद आयोगी और यह video भी आपको पसंद आया होगा दोस्तो अगर आपको यह video पसंद आया तो इसे like कीजिए share कीजिए और comments जरूर कर आए तो अभी subscribe कर लीजे साथी साथ notification bell को भी आउन कर लीजे क्योंकि इसी तरह की tip and tricks और latest application का review में लेकर आता रहता हूँ तो दोस्तो आज की वीडियो बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए हिंदी android tips देखते रहे और सीखते आए तेंक यू